नमस्कार साथियों, मैं मनीष कुमार आप सभी का आज के इस स्पेशल वीडियो में तहे दिल से स्वागत और अभिनंदन करता हूं। हम लोग राष्ट्रपति के चुनाव प्रक्रिया के बारे में जान चुके हैं और हमारी माननीय महामहिम राष्ट्रपति श्रीमती Draupadi Murmu जी ने शपथ भी ले ली है, राष्ट्रपति का पद संभाल लिया है। अब राष्ट्रपति के बाद भारत में अगर सबसे बड़ा दूसरा सर्वोच्च संवैधानिक पद है तो वो होता है उपराष्ट्रपति का। और अभी माननीय जो उपराष्ट्रपति है हमारे एम वेंकैया नायडू जी, उनका ग्यारह अगस्त दो हज़ार बाईस को जो कार्यकाल है वो पूरा हो जाएगा। इसलिए ग्यारह अगस्त से पहले पहले क्या होना चाहिए, एक नया उपराष्ट्रपति उस पद पर होना चाहिए और उसकी गरिमा को बनाए रखने के लिए। तो अब इस बार कौन राष्ट्रपति के चुनाव में उतर रहा है और कौन राष्ट्रपति के चुनाव जीत चुका है, यह हम आज के इस वीडियो में जानेंगे। क्या उपराष्ट्रपति चुनाव की प्रक्रिया क्या होती है और उपराष्ट्रपति का क्या मुख्य काम होता है, क्या भारतीय संविधान उसके बारे में कहता है। तो आइए जानते हैं वो कौन बनेगा उपराष्ट्रपति। वैसे बन चुका है, पर देखते हैं कौन कौन थे कैंडिडेट्स, कौन सी पार्टी ने किसको उतारा, किसका था पलड़ा भारी, क्या हुआ, सब कुछ जानेंगे आज के इस धमाकेदार सेशन वीडियो में। देखिए, हमारे देश में मुख्यतः दो पार्टी हैं। एक पार्टी है बीजेपी, भारतीय जनता पार्टी, और दूसरी जो मुख्य पार्टी है वो है कांग्रेस। अब देखिए बीजेपी को और भी देखिए, बीजेपी कांग्रेस के अलावा भी बहुत सारी पार्टियां हमारे देश में हैं। भारतीय निर्वाचन आयोग के पास साढ़े सात सौ से ज्यादा पार्टियां रजिस्टर्ड है, पंजीकृत हुई हुई। तो अब कुछ ऐसी पार्टियां हैं जो बीजेपी को सपोर्ट करती नहीं, बोले बीजेपी अच्छी है। तो क्या हुआ, जो बीजेपी के साथ है उन सबने मिलकर के एक ग्रुप बना लिया जिसे हम लोग कहते हैं NDA, national democratic alliance. Okay, ये एक एनडीए ग्रुप बना लिया। अब कुछ ऐसी पार्टियां भी हैं जो क्या है, कांग्रेस को सपोर्ट करती है, तो उन्होंने क्या कर लिया, एक ग्रुप बना लिया यूपीए, यूनाइटेड प्रोग्रेसिव अलायंस। तो दो ग्रुप बन चुके हैं, दो गुट बन चुके हैं, एक एनडीए का और एक यूपीए का। तो इस बार एनडीए ने मतलब बीजेपी ने किसको उतारा है, बीजेपी ने उतारा है जगदीप धनखड़ जी को। जगदीप धनखड़ जी कहाँ के हैं, राजस्थान के हैं, और अभी उपराष्ट्रपति के चुनाव में उतरने से पहले पश्चिम बंगाल के राज्यपाल के पद पर बैठे हुए थे, वहां की गरिमा को बढ़ा रहे थे। तो एनडीए ने किसको उतारा है, जगदीप धनखड़ जी को उपराष्ट्रपति पद के लिए उतारा है। और इनके सामने मुकाबले में कौन है, यूपीए ने उतारा है मार्गरेट आल्वा जी को। ये कर्नाटका की है और ये भी काफी बार अलग-अलग राज्यों की राज्यपाल बन चुकी है और मुझे बहुत अच्छे से याद है कि एक बार इन्हें राजस्थान का भी राज्यपाल बनाया गया था। तो जगदीप धनखड़ जी और मार्गरेट आल्वा जी, इनके बीच में उपराष्ट्रपति पद के लिए क्या है, बराबर का मुकाबला है, टक्कर है। आइए जानते हैं कि उपराष्ट्रपति पद के लिए अगर किसी को उपराष्ट्रपति भारत में बनना हो तो उसके लिए क्या-क्या योग्यता है, ऐसी कौन सी क्वालिफिकेशंस है जो एक इंसान को पूरी करनी पड़ेगी जिससे कि वो भारत के उपराष्ट्रपति के पद पर पहुंच सकता है। तो आइए सबसे पहले बात करेंगे योग्यता की या क्वालिफिकेशंस की। हमें कोई भी काम करना हो, हमें जीवन में कुछ भी पाना हो, उसके लिए हमें कुछ क्वालिफिकेशंस या योग्यता की आवश्यकता होती है। तो हम दुनिया का सबसे बड़ा लोकतांत्रिक देश है भारत, और उस सबसे बड़े लोकतांत्रिक देश के दूसरे नंबर के सबसे बड़े सर्वोच्च पद पर पहुंचने के लिए आपको कुछ योग्यताओं को तो पूरा करना ही पड़ेगा। तो कौन-कौन सी वो योग्यता है? सबसे पहली योग्यता है वह भारत का नागरिक हो। जो भी उपराष्ट्रपति पद के चुनाव के लिए खड़ा होना चाहता है और वो चाहता है कि मैं भारत का उपराष्ट्रपति बनूं, तो ये जरूरी है कि वो भारत का नागरिक हो, सिटीजन ऑफ इंडिया होना चाहिए। आप भारत के नागरिक हैं तभी आप भारत के उपराष्ट्रपति बनेंगे। क्यों? क्योंकि अगर आप भारत के नागरिक नहीं हैं तो आप क्या समझेंगे भारत के लोगों की समस्याओं को, आप किस प्रकार से उन समस्याओं का समाधान निकाल पाएंगे। तो इसलिए जरूरी है कि आप भारत के नागरिक हो, भारत की मिट्टी से आपका लगाव होना बहुत जरूरी है। दूसरा है वह 35 वर्ष की आयु पूर्ण कर चुका हो, तो 35 वर्ष की आयु पूर्ण उसकी होनी चाहिए, मतलब 35 साल उन्होंने कंप्लीट कर ली हो। तीसरा है वह राज्यसभा सदस्य बनने के लिए अहित हो। राज्यसभा सदस्य बनने के लिए अहित होने का मतलब क्या है कि भाई जितनी भी क्वालिफिकेशन, जितनी भी योग्यता एक राज्यसभा सदस्य बनने के लिए होती है वो आप में होनी चाहिए। और आपको मैं बता देता हूं कि अगर राज्यसभा सदस्य, अगर आपको राज्यसभा में मेंबर ऑफ पार्लियामेंट बनना है, एमपी बनना है राज्यसभा का, तो आपको 30 वर्ष की उम्र होना जरूरी है। जैसे कि हम देखते हैं कि हमारे संसद के तीन भाग हैं, लोकसभा, राज्यसभा और माननीय महामहिम राष्ट्रपति जी। तो लोकसभा में अगर आपको सदस्य बनना है तो आपको 25 वर्ष चाहिए और राज्यसभा में अगर आपको सदस्य बनना है तो आपको 30 वर्ष चाहिए। लोकसभा के और राज्यसभा के जो दोनों सदस्य होते हैं उन्हें हम हिंदी में सांसद कहते हैं और इंग्लिश में मेंबर ऑफ पार्लियामेंट कहते हैं। तो आपको राज्यसभा के सदस्य बनने के लिए आप अहिर तो मतलब जो क्वालिफिकेशन राज्यसभा के सदस्य बनने के लिए चाहिए वो आप में है। It's okay. Last वाला पॉइंट है हमारा जो योग्यता है वह केंद्र सरकार अथवा राज्य सरकार अथवा किसी स्थानीय प्राधिकरण या अन्य किसी सार्वजनिक प्राधिकरण के अंतर्गत किसी लाभ के पद पर ना हो। लाभ के पद पर ना हो, किसी ऑफिस ऑफ प्रॉफिट पर ना हो। ऑफिस ऑफ प्रॉफिट का मतलब यह है कि किसी भी सरकारी संस्था के, कोई भी सरकारी संस्था हो उसके किसी भी पद पर वो ना बैठा हुआ हो। मतलब ऐसा नहीं है कि कोई गवर्नमेंट जॉब कर रहा हो तो उसको पहले वो जॉब छोड़नी पड़ेगी और फिर वो चुनाव में आ सकता है। तो कोई गवर्नमेंट जॉब कर रहा हो या सरकार के किसी पद पर उसको बिठा रखा हो, वो यहाँ पर नहीं माना, मान्य होगा। तो केंद्र सरकार के भी किसी पद पर नहीं होना चाहिए, राज्य सरकार के किसी पद पर नहीं होना चाहिए। कोई स्थानीय प्राधिकरण, स्थानीय प्राधिकरण क्या होते हैं? प्राधिकरण का जो मतलब होता है अथॉरिटी होता है। आप लोगों ने अपने शहरों में अगर आप रहते हैं तो आपने देखा होगा लखनऊ डेवलपमेंट अथॉरिटी, लखनऊ विकास प्राधिकरण, तो ऐसे अलग-अलग प्रकार के कुछ प्राधिकरण होते हैं, अथॉरिटीज होती है। तो उनके चेयरमैन पे, अध्यक्ष के किसी पद पर भी वो इंसान नहीं होना चाहिए और कोई भी सार्वजनिक प्राधिकरण है उस पर भी नहीं होना चाहिए। पर लाभ के पद में से कुछ चीजों को हटा दिया गया है कि भाई अगर आप इन पदों पर बैठे हुए हो तो आप उपराष्ट्रपति के पद का चुनाव लड़ सकते हैं, आपको कोई चिंता वाली बात नहीं है। क्या क्या है? वर्तमान राष्ट्रपति, अगर आप अब भी राष्ट्रपति हैं तो इसको लाभ के पद में नहीं जोड़ा जाएगा, आप उपराष्ट्रपति पद का चुनाव लड़ सकते हैं। आप अभी हाल फिलहाल उपराष्ट्रपति हैं और फिर से आप उपराष्ट्रपति पद का चुनाव लड़ना चाहते हैं, लड़ सकते हैं, इसको लाभ के पद में नहीं लिया जाएगा। किसी राज्य का अगर आप राज्यपाल हैं तो अब भी देखिए, मैंने बात करी जगदीप धनखड़ जी की, वो पश्चिम बंगाल के राज्यपाल ही थे, गवर्नर थे, तो चुनाव लड़ ही रहे हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं। संघ अथवा राज्य का मंत्री, ठीक है, केंद्र सरकार में या राज्य सरकार में अगर किसी मंत्री पद पर बैठा हुआ तो वहां पर भी कोई दिक्कत वाली बात नहीं। इन सबको लाभ के पद पर नहीं माना जाएगा, इसलिए वह उपराष्ट्रपति के उम्मीदवारों के लिए योग्य होता है। तो अगर आप इनमें से किसी पद पर बैठे हुए हैं तो आप उपराष्ट्रपति पद के लिए उम्मीदवार हो सकते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। इनके अलावा अगर आप किसी सरकारी संस्था के किसी पद पर बैठे हुए हैं तो आपको पहले वो पद छोड़ना होगा और फिर आप उपराष्ट्रपति पद के लिए क्या करने जाएंगे, नामांकन करने जाएंगे। आप फिर जाते हैं नामांकन करने, नॉमिनेशन करने। मतलब सीधा सा इतना है कि पूरा ढोल धमाके के साथ दुनिया को बताना है कि मैं चुनाव में उतर रहा हूं, वो भी उपराष्ट्रपति के। और आपको एक फॉर्म फिल कर करके भारतीय निर्वाचन आयोग को देना होगा कि सर, ऑनरेबल मैम, मैं इस चुनाव में उतर रहा हूं। तो अब नामांकन में आपको क्या-क्या बात ध्यान रखनी है वो देखिए। उपराष्ट्रपति के चुनाव के नामांकन के लिए उम्मीदवार के कम से कम 20 प्रस्तावक तथा 20 अनुमोदक होने चाहिए। देखिए, हमने जब राष्ट्रपति की चर्चा करी थी तो यहां पर 50-50 था। प्रस्तावक का मतलब होता है प्रपोजर्स। भाई 20 लोग क्या है ये लिख करके दे कि हाँ भाई हम लोग इसको उपराष्ट्रपति बनाने चाहते हैं, ये उपराष्ट्रपति के पद के लिए हम इनका नाम आगे करते हैं। तो 20 लोग क्या करें, पहले हाँ करें, और फिर जिनको इनको 20 ने हाँ करी है, फिर 20 लोग बोले कि हाँ हाँ जो पहले वालों ने 20 ने हाँ करी है ना, हम उनके साथ हैं। मतलब मैं ये कितना सा कहना चाहता हूं कि 40 लोग क्या करें, ये दे लिखित में कि हाँ भाई हम इनको क्या करना चाहते हैं, उपराष्ट्रपति पद में समर्थन दे रहे हैं, आप इनको चुनाव में उतार दीजिए, कोई दिक्कत वाली बात नहीं। अब ये कौन है, ये लोग कहां से आते हैं, ये क्या मैं लिख करके दे दूं चल जाएगा, आप लिख करके दे दे चल जाएगा? नहीं। कौन होना चाहिए ये 40 लोग? ये 40 लोग होने चाहिए लोकसभा प्लस राज्यसभा के सदस्य। लोकसभा या राज्यसभा के सदस्यों में से ही कोई 40 लोग होने चाहिए। यहां पे ध्यान रखना, विधानसभाओं में भी भी नहीं होना चाहिए। लोकसभा या राज्यसभा का कोई 40 सदस्य, जिनमें से 20 तो क्या हो प्रस्तावक हो, पहले नाम आगे करे कि हम इनके समर्थन में हैं, इनको उपराष्ट्रपति चुनाव के लिए उतारा जाए, और फिर 20 उसी पर वापस हाँ करे कि हाँ हाँ जिन्होंने पहले ने 20 ने हाँ करी है हम उनके साथ हैं। और देखिए नामांकन में जो बाकी नॉर्मल चीजें हैं वो तो करनी है, खुद का नाम भरना है, सारी डिटेल्स देनी है, सारा जो कुछ ब्यौरा भारतीय निर्वाचन आयोग मांगता है वो सारा देना ही है। पर जैसे नॉर्मल जो चुनाव होते हैं वो तो कोई भी इंसान जाकर के लड़ सकता है, पर राष्ट्रपति उपराष्ट्रपति मतलब भारत के सबसे बड़े पद हैं, तो वहां पर हर किसी कोई जाकर के बोले लो आज मैं भी खड़ा होना चाहता हूँ, तो बिल्कुल बहुत ज्यादा मतलब ऐसा कि हम चुनाव को मजाक बना देंगे। तो यहाँ पर क्या है कि पहले हमें देख लेते हैं भाई 20-20 लोग सपोर्ट कर रहे हैं तो कहीं ना कहीं थोड़ा सा बंदे में दम है, वो चुनाव जीत सकता है। इसी प्रकार से जब राष्ट्रपति का हुआ तो वहां 50-50 मांगे थे, क्योंकि सबसे बड़ा सर्वोच्च पद है भारत का। और आप देखते हैं कि जब नामांकन के लिए गए थे राष्ट्रपति साहब Draupadi Murmu जी गई थी और उपराष्ट्रपति पद में जगदीप धनखड़ जी जब गए थे तो खुद प्रधानमंत्री मोदी जी उनके प्रस्तावकों के रूप में गए थे, प्रपोजर के रूप में गए थे कि हाँ मैं इनको समर्थन कर रहा हूं राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति बनाने के लिए। तो भारत का प्रधानमंत्री समर्थन कर रहा है तो एक बहुत बड़ी बात है। प्रत्येक उम्मीदवार को भारतीय रिजर्व बैंक में पंद्रह हजार रुपए जमानत राशि के रूप में जमा कराना आवश्यक होता है। अब जब आप अपना नामांकन भर देते हैं तो आपको फिर पंद्रह हजार रुपए कहां जमा कराने पड़ेंगे? भारतीय रिजर्व बैंक में जमा कराने पड़ेंगे। भारतीय रिजर्व बैंक क्या है? भारत का केंद्रीय बैंक है। यहां पर आपको क्या करने पड़ेंगे? पंद्रह हजार रुपए जमानत राशि के रूप में जमा कराने पड़ेंगे। जमानत राशि का मतलब क्या होता है? देखिए कि जो टोटल वोट होंगे, जैसे मैं कहता हूं कि भाई टोटल सौ वोट है, अभी जो टोटल सौ वोट है, अगर इनका एक बटा छह वोट भी आपको नहीं मिलता है, अगर एक बटा छह वोट भी आपको नहीं मिलता है तो छह हम करके देखते हैं, सिक्स वन जा सिक्स फोर सिक्स सिक्स जा समथिंग, मतलब सत्रह, करीबन सौ में से अगर सत्रह वोट भी आपको नहीं मिलते हैं तो ये जो आपके पंद्रह हजार रुपए हैं ये क्या हो जाएंगे? जब्त हो जाएंगे, इनको आपको नहीं लौटाए जाएंगे। अब आप सोचोगे सिर्फ पंद्रह हजार, पंद्रह हजार में इनको क्या फर्क पड़ेगा? भाई जो भी है तो भाई ये बहुत बड़ी पर्सनैलिटी है जो उपराष्ट्रपति के चुनाव में खड़े हो रही है, हर किसी को तो पार्टियां खड़ी नहीं करती, बहुत बड़ी पर्सनैलिटीज होंगे, तो इनको पंद्रह हजार रुपए जाने से क्या फर्क पड़ता है? इतना पैसा कमा रहे, कहां लेकर के जाएंगे ये लोग इतना पैसा? सर बात पंद्रह हजार जब्त होने की नहीं है, बात पंद्रह हजार जाने की नहीं है, बात यह होती है कि जब अगर उसको एक बटा छह वोट भी नहीं मिलते हैं, उसको सौ में से सत्रह वोट भी नहीं मिल रहे हैं, तो लोग क्या कहते हैं, अरे यार काय का कैंडिडेट था, कौन चाहता है ये, मतलब अपनी जमानत भी नहीं बचा पाया, मतलब एक बटा छह वोट भी नहीं ले पाया। यहां पर बात पैसों की नहीं है, बात है रेपुटेशन की, कि हमारी रेपुटेशन गिर जाएगी। ऐसे आप काफी जब नॉर्मल चुनाव होते हैं उनमें भी कुछ थोड़ी बहुत जमानत राशि भारतीय निर्वाचन आयोग रखवाता है, और अगर एक बटा छह वोट आपको नहीं मिलते हैं तो क्या होता है, वो जमानत राशि जब्त हो जाती है। और फिर लोग कहते हैं, जैसा वापस मान लो वो अगली बार वापस खड़ा हो रहा है तो कहेंगे अरे यार क्यों चुनाव में पैसा खराब कर रहा है, तो पिछली बार जमानत जब्त हो गई थी, मतलब वो थोड़ी बेइज्जती वाला सा पॉइंट है। तो यहाँ पे पंद्रह हजार रुपये जमा कराने होते हैं उपराष्ट्रपति पद के चुनाव के लिए आपको भारतीय रिजर्व बैंक में। अब आते हैं निर्वाचक मंडल पे। निर्वाचक मंडल का मतलब है कि कौन-कौन लोग ऐसे हैं जो उपराष्ट्रपति के चुनाव में मतदान करेंगे, वोट डालेंगे। हम और आप प्रत्यक्ष मतदान नहीं करते हैं, हम लोग वोट नहीं डालते हैं। निर्वाचक मंडल में यहां पर जो आएंगी वो आएगी संसद, ठीक है। निर्वाचक मंडल में कौन आएगा? संसद आएगी। और संसद के यहाँ पे जो दोनों सदन हैं, लोकसभा और राज्यसभा। भारत की संसद में, भारत के पार्लियामेंट में दो सदन हैं, दो हाउसेज है, लोकसभा और राज्यसभा। लोकसभा में जो कुल सदस्य हैं वो पाँच सौ तैंतालीस है, पहले 545 हुआ करते थे। दो जो थे वो एंग्लो इंडियंस थे जिनको डायरेक्ट राष्ट्रपति साहब क्या करते थे, मनोनीत करते थे। पर 2019-20 में भारतीय संसद ने वो प्रावधान हटा दिया और दो दो सीटें क्या हो चुकी है, अब खाली हो चुकी है। तो जो 543 लोग हैं ये डायरेक्ट क्या होते हैं, निर्वाचित होकर के आते हैं, मतलब इनको हम लोग चुनते हैं।
डायरेक्ट इनको हम लोग चुनते हैं। जब कहते हैं ना लोकसभा के चुनाव है तो पूरे देश में 543 भागों में भारत को बांट दिया जाता है और वहां से हर एक एक जगह से एक एक इंसान चुन करके आता है। तो लोकसभा के जो 543 लोग हैं वो, फिर राज्यसभा में कितने हैं, कुल है 245 लोग, 245, 245। इनमें से 233 होते हैं निर्वाचित, 233 होते हैं निर्वाचित। अब पर इनको डायरेक्ट हम लोग नहीं चुनते, मतलब डायरेक्ट जनता वोट नहीं करती। इनको कौन चुनता है? हमने क्या करा है, हमारी जो विधानसभा है, जो राज्यों में विधानसभाएं होती हैं जहां मुख्यमंत्री होता है, विधायक होते हैं, हमने जिन विधायकों को चुना है वो विधायक इनको चुनते हैं। तो यहां पर भी अप्रत्यक्ष रूप से हम डायरेक्ट किसको चुन रहे हैं, ये जो लोकसभा के 543 सदस्य हैं इनको हम लोग चुनते हैं। पर यहाँ के जो 233 लोग हैं इनको हम लोग नहीं चुन रहे, हमारे विधायक चुन रहे हैं जिन विधायकों को हम लोगों ने चुना है। इसके अलावा 12 सदस्य कौन है? 12 सदस्य फिर से राष्ट्रपति साहब क्या करते हैं, मनोनीत करते हैं, नॉमिनेट करते हैं। और ये 12 सदस्य जो होते हैं ये एक्सपर्ट होते हैं अपनी अपनी फील्ड में, जैसे कि कला के मामले में, साहित्य के मामले में, साइंस के मामले में, लिटरेचर, इन सब के मामले में चार फील्ड्स जो है संविधान ने बता रखी है उनके मामले में उनमें से 12 लोगों को नॉमिनेट किया जाता है। जैसे मैं आपको हाल में बताता हूँ, पीटी उषा जी को भेजा गया है। पीटी उषा जी कौन है? जो कि धावक रही है, एथलीट थी और उन्होंने काफ़ी मेडल्स इंडिया के लिए जीते हैं, भारत को गौरवान्वित उन्होंने महसूस कराया है। तो उनको आर्ट कला के क्षेत्र से उनको क्या कर दिया गया है, वहां पर भेजा गया है। सचिन तेंदुलकर है, रेखा जो एक्ट्रेस है, हीरोइन, उनको भी पहले भेजा गया था। तो वो सब इन्हीं क्षेत्रों से गए हुए हैं। अब बात यहां पर यह आती है कि वोट कौन करेगा। यहां पर जब उपराष्ट्रपति के चुनाव होते हैं तो लोकसभा के निर्वाचित और मनोनीत दोनों वोट कर सकते हैं, पर मनोनीत है नहीं तो सिर्फ और सिर्फ कौन है, निर्वाचित। तो 543 लोग ये वोट करेंगे और ये 245 सारे कर सकते हैं। देखिएगा राष्ट्रपति के चुनावों में जो दो मनोनीत होते हैं वो नहीं करते हैं, 12 जो इधर मनोनीत है वो भी नहीं करते, सिर्फ और सिर्फ निर्वाचित करते हैं। पर यहां पर मनोनीत भी क्या कर सकते हैं, वोट कर सकते हैं। तो टोटल कितने हो जाएंगे, 788, ठीक है, 788 लोग ऐसे होंगे जो क्या करेंगे, मतदान करेंगे। अब आप सोच रहे होंगे सर विधानसभा भी करेंगे, विधानसभाएं वोट नहीं करेंगी। राष्ट्रपति के चुनाव में और उपराष्ट्रपति के चुनाव में कुछ अंतर होता है बच्चों। राष्ट्रपति के चुनाव में लोकसभा राज्यसभा के सिर्फ और सिर्फ निर्वाचित सदस्य वोट करते हैं, परंतु उपराष्ट्रपति में निर्वाचित और मनोनीत दोनों प्रकार के जो सदस्य होते हैं वो वोट करते हैं। राष्ट्रपति के चुनाव में विधानसभा के निर्वाचित सदस्य भी मतदान करते हैं, परंतु उपराष्ट्रपति के चुनाव में किसी भी विधानसभा का जो मनोनीत हो चाहे निर्वाचित हो कोई सा भी सदस्य मतदान नहीं करता। तो टोटल यहां पर 788 जो सदस्य हैं वो लोग क्या करेंगे, मतदान इस चुनाव में करेंगे। ओके, तो ये क्या है, निर्वाचक मंडल हो गया कि जो निर्वाचन करेगा, जो चुनेगा हमारे उपराष्ट्रपति को, जो चुनने का काम करेगा, सेलेक्ट करने का काम करेगा, वो ये लोग करेंगे।
अब प्रक्रिया क्या है, प्रोसेस क्या है, तो जो प्रोसेस राष्ट्रपति के चुनाव में अपनाया गया था वही प्रोसेस यहां पर अपनाया जाएगा। आनुपातिक प्रतिनिधित्व। आनुपातिक प्रतिनिधित्व का मतलब क्या होता है, देखिए हम लोग जैसे मैं कहता हूं कि भाई 543 हमारे लोकसभा के सदस्य हैं। अब ये 543 का मतलब क्या है कि ये हमारा भारत है, इस भारत को 543 भागों में क्या कर दिया गया, बांट दिया गया। और किस आधार पर बांटा गया, जनसंख्या के आधार पर। जैसे यहां पर 10 लाख लोग हैं तो ये एक क्षेत्र हो गया, यहां पर 10 लाख लोग हैं ये एक क्षेत्र हो गया, यहां पर 10 लाख लोग हैं ये एक क्षेत्र हो गया। अब ये 10 लाख लोग क्या करेंगे, एक किसी इंसान को चुन लेंगे तो एक ये हो गया, ये 10 लाख एक को किसी को चुन लेंगे ये एक हो गया। तो ये क्या हुआ है कि अनुपात है, एक रेशियो है। रेशियो कितने कितने का, जैसे मैं एग्जांपल दे रहा हूं 10-10 लाख का रेशियो है, तो 10-10 लाख लोगों पर एक जना क्या कर रहा है, प्रतिनिधित्व कर रहा है। 10 लाख लोगों को एक जना रिप्रेजेंट कर रहा है, कहां पे, संसद में। तो ये क्या हो गया, आनुपातिक प्रतिनिधित्व हो गया कि एक अनुपात में 10 लाख पर एक जना प्रतिनिधित्व कर रहा है, तो वो वाली बात आ गई। एकल संक्रमण मत मैं अभी आपको समझाऊंगा। और गुप्त मतदान क्या होता है, गुप्त का मतलब है किसी को कोई बात पता ही ना चले, और मतदान मतलब वोट डालना। क्या होता है कि जैसे राष्ट्रपति के चुनाव में बैलेट पेपर दिए गए थे, यहां पर भी क्या होंगे, बैलेट पेपर दिए जाएंगे। और उन बैलेट पेपर्स में क्या होता है वो आइए आगे समझते हैं। बैलेट पेपर दिए जाएंगे और बैलेट पेपर जैसे ये आएंगे, और मैंने जैसे कहा कि हमारे पास सिर्फ दो ही कैंडिडेट है, एक है जगदीप धनखड़ जी और एक है मार्गरेट आल्वा जी, ठीक है। तो जगदीप धनखड़ जी और मार्गरेट आल्वा जी, ये दो नाम बैलेट पेपर पे लिख दिए जाएंगे, ऊपर लिखा होगा उपराष्ट्रपति के चुनाव के लिए। अब यहां पर हमें क्या करना होता है, हमें प्राथमिकता देनी पड़ती है कि अगर मैं सबसे पहले क्या चाहता हूं कि जैसे मान लीजिए कोई एक एक्स सांसद आया और उसने बोला मैं ये चाहता हूं कि मार्गरेट आल्वा जी क्या बने, उपराष्ट्रपति बने। अगर मार्गरेट आल्वा जी ना बने तो जगदीप धनखड़ जी बन जाए। फिर एक वाई आया, वाई ने बोला कि भैया मैं चाहता हूं कि पहले जगदीप धनखड़ जी बने और अगर जगदीप धनखड़ जी ना बने तो क्या हो, मार्गरेट आल्वा जी बने। फिर एक जेड व्यक्ति आया, ये सभी सांसद हैं, उन्होंने बोला कि मैं तो ये चाहता हूं पहले जगदीप धनखड़ जी बने और फिर मार्गरेट आल्वा जी बने। और फिर जैसे ही कोई ए सांसद आया तो उसने बोला नहीं नहीं मैं तो चाहता हूं पहले मार्गरेट आल्वा जी बने और फिर जगदीप धनखड़ जी। तो इस प्रकार से क्या होता है, प्राथमिकताएं देनी होती है कि भाई पहले आप किसको राष्ट्रपति सॉरी उपराष्ट्रपति बनाना चाहते हो। यही प्रोसेस हमने कहां देखा था, राष्ट्रपति के चुनाव प्रक्रिया में देखा था, सेम टू सेम प्रोसेस था। और ये गुप्त मतदान है। गुप्त मतदान का मतलब क्या है, बिल्कुल एक बैलेट पेपर आपको दिया गया है, उस पर बिल्कुल आपको चुपचाप ही उस पर अपनी प्राथमिकता डालनी है और उसको अंदर डाल देना, किसी को भी नहीं बताना कि भाई वहां पर हुआ क्या है। ओके, तो ये गुप्त मतदान है। अब होता क्या है, फिर बारी आती है काउंटिंग की कि हमें इसकी क्या करनी है, गणना करनी है। तो सबसे पहले क्या करा जाएगा, कि ये देखा जाएगा कि कितने ऐसे हैं। अब भाई हमारे पास टोटल क्या थे, सेवन एट एट थे। <laughs> ओके, सेवन एट एट लोग थे। तो सेवन एट एट लोगों को क्या कर दिया, भारतीय निर्वाचन आयोग ने एक एक बैलेट पेपर दे दिया, एक एक ही देंगे, एक एक बैलेट पेपर दे दिया। अब इनमें से सबसे पहले ये देखेंगे कि भाई जगदीप धनखड़ जी का ये वाला बॉक्स हो गया, ये डब्बा जगदीप धनखड़ जी का है और ये वाला डब्बा मार्गरेट आल्वा जी का है। ओके, तो अब इसमें देखेंगे भाई सबसे पहले जगदीप धनखड़ जी को किस किस ने पहले फर्स्ट नंबर पे रखा है, तो जिन जिन ने जगदीप धनखड़ जी को रखा है वो वाली पर्ची इसमें डालते जाओ भाई, इसमें डालते जाओ। मार्गरेट आल्वा जी को जिन्होंने फर्स्ट नंबर पे रखा है वो पर्ची इधर डालो, इधर डालते जाओ, डालते जाओ, डालते जाओ। ऐसा तो क्या है, दो ही कैंडिडेट है, तो यहां पर 50% से ज्यादा क्रॉस होना जरूरी है, 50% से ज्यादा क्रॉस होना जरूरी है। मतलब क्या है कि 788 लोग हैं, इसका 50% का मतलब है मैं दो से भाग दूंगा तो तीन नौ चार, तो तीन सौ चौरानवे और प्लस में एक मान करके चलता हूं तो तीन सौ पिचानवे। तीन सौ पिचानवे लोग क्या करें, किसी एक इंसान के को प्राथमिकता पर रखे, फर्स्ट जो नंबर है वो एक को दे। तो अब यहां पर ऑफकोर्स सी बात है दो ही लोग हैं तो दो में ये 90% चांसेस है कि वो एक इंसान जीत कर करके आ जाएगा। पर कभी कभार क्या होता है, तीन या चार कैंडिडेट्स होते हैं तो क्या होता है कि पहले राउंड में किसी का नाम नहीं आता, किसी को 50% मत नहीं मिलते हैं, तो फिर वो ही सिस्टम अपनाया जाता है कि जैसे मान लीजिए ये तीसरा पर्सन है, इसको मैं नाम दे देता हूं ए बी, ये तीसरा पर्सन भी चुनाव में उतर रहा है, तो यहां पर भी आपके पास क्या है, तीन चॉइस होंगी। फिर वो तीसरा के जिसने ए बी को फर्स्ट पे रखा है उसमें जाएगा। फिर मान लिया कि अब तीनों में से किसी को भी 50% ज्यादा क्रॉस नहीं हुआ और पता चला ए बी को सबसे कम मिले, तो ए बी की पर्चियां वापस निकालेंगे। फिर उसमें देखेंगे कि जगदीप धनखड़ जी को सेकंड पे किसने रखा है और मार्गरेट आल्वा जी को सेकंड पे किसने रखा है। तो सेकंड पे अगर जगदीप धनखड़ जी को रखा तो भाई इधर आ जा, इस डब्बे में आ जा, मार्गरेट आल्वा जी को रखा तो इस डब्बे में आ जा। ओके, तो ये होती है एकल संक्रमणीय मतदान। एकल संक्रमणीय मत, संक्रमण का मतलब क्या होता है, आप आगे से आगे बढ़ाते जा रहे हो। तो उसमें क्या हो रहा है कि जब ये नहीं जीत पा रहा था, हमें 50% नहीं मिला, 50% क्रॉस होना बहुत जरूरी है। हम जो बाकी आम चुनाव होते हैं, हम लोकसभा में सांसद चुनते हैं, हम लोग जहां जहां वोट करते हैं वहां तो क्या होता है कि जिसको एक वोट भी ज्यादा मिल गया वो जीत गया। अब मतलब नहीं वो 50% से ज्यादा है, 20% है, 30% है, 90% है, कोई फर्क नहीं पड़ता। पर राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति में जरूरी है कि वो 50% प्लस एक का आंकड़ा क्रॉस करे ही करे, जरूरी है। ओके, तो ये एकल संक्रमणीय मत होता है। तो जगदीप धनखड़ जी के फिर पर्चियां निकालेंगे, गिनेंगे और अगर तीन सौ पचानवे से ज्यादा हो गए तो जगदीप धनखड़ जी बन जाएंगे। अब सवाल ये आता है कि अब इस बार जगदीप धनखड़ जी को कितने वोट मिले। जगदीप धनखड़ जी को मिले 528 और मार्गरेट आल्वा जी को मिला 182। तो जितने सांसद मौजूद रहे उन्होंने जो वोट डाला उसमें से 528 इनको और 182 उनको।
चौहत्तर, चौहत्तर प्रतिशत के करीबन जो मतदान है वो किसके पक्ष में हुआ है? जगदीप धनखड़ जी के पक्ष में हुआ है। तो हमारे भारत के नए उपराष्ट्रपति कौन बन गए हैं? जगदीप धनखड़ जी। तो कौन रहा उपराष्ट्रपति चुनाव का विनर, कौन रहा विजेता? जगदीप धनखड़ जी। अब ये पश्चिम बंगाल के राज्यपाल नहीं, भारत के उपराष्ट्रपति है। भारत के संवैधानिक पद पे दूसरा जो सर्वोच्च पद है वो भारत के उपराष्ट्रपति का है। तो अब हमारे नए उपराष्ट्रपति कौन होंगे? जगदीप धनखड़ जी होंगे। तो यह अब हमारे महामहिम है, ठीक है। तो पहले महामहिम जो Draupadi Murmu जी है वो हमारे भारत की राष्ट्रपति है और अब जगदीप धनखड़ जी उपराष्ट्रपति आ चुके हैं। ये 11 अगस्त को शपथ ले लेंगे, ले ली मतलब 11 अगस्त को शपथ लेंगे और अब उपराष्ट्रपति ये हमारे बन चुके हैं। अब देखिए उपराष्ट्रपति को शपथ कौन दिलाएगा? उपराष्ट्रपति को शपथ दिलाएंगे राष्ट्रपति साहब। और राष्ट्रपति को किसने दिलाई थी? जो हमारा सर्वोच्च न्यायालय है उसके जो मुख्य न्यायाधीश हैं वो chief justice of India supreme court, तो वो दिलाते हैं शपथ। इनका वेतन कितना होगा, मतलब एक महीने की इनकम कितनी होगी? कितनी होगी? 4 लाख प्रति माह इनकी इनकम होगी। ये तब जब की तस्वीरें हैं जब माननीय एम वेंकैया नायडू जी ने शपथ ग्रहण समारोह में शपथ ली थी। एक नोट, एक स्पेशल नोट, भारत का उपराष्ट्रपति राज्यसभा का पदेन सभापति होगा। देखिए पदेन का मतलब समझिए, ये पदेन या इंग्लिश में हम इसे कहते हैं एक्स ऑफिसियो। क्या कहते हैं? एक्स ऑफिसियो कहते हैं। पदेन का मतलब ये होता है कि आप उस पद पर पहुंचते ही उस पद पर भी ऑटोमेटिकली पहुंच ही जाओगे। जैसा कि मैं आपको एक उदाहरण देता हूं, जैसे मान लीजिए मुझे अपॉइंट करा गया कि भाई आपको सर टेंथ की सोशल साइंस पढ़ानी है। क्या बोला गया? सर आपको टेंथ की <coughs> सोशल साइंस पढ़ानी है। तो मुझे टेंथ के सोशल साइंस के लिए अपॉइंट करा गया है, तो इसका मतलब ये हो गया, ऑटोमेटिकली हो गया कि नाइन्थ की भी भाई मैं ही पढ़ाऊंगा, नाइन्थ की भी मैं ही पढ़ाऊंगा। ये बोला गया कि सर आपको ट्वेल्थ की पॉलिटी पढ़ानी, तो ये भी ऑटोमेटिकली है कि सर इलेवेंथ की भी मैं ही पढ़ाऊंगा। ये पदेन हो गया। इसी प्रकार से क्या है, जो भारत का उपराष्ट्रपति बनेगा, जो भी भारत का उपराष्ट्रपति बनेगा वो डायरेक्टली क्या हो जाएगा, ऑटोमेटिकली क्या हो गया, राज्यसभा का सभापति भी बन गया। राज्यसभा का सभापति भी वो बन गया। ये ऑटोमेटिकली हो जाएगा, उसको स्पेशली बोलना नहीं पड़ेगा भाई अब से देख तू राज्यसभा का सभापति भी नहीं। अगर आप उपराष्ट्रपति के पद पर बैठ चुके हो इसका मतलब यह है कि आप राज्यसभा के सभापति भी हो। राज्यसभा का सभापति का मतलब क्या होता है, आप देखिएगा राज्यसभा में सीट्स नीचे है, एक सीट बिल्कुल ऊपर होती है, जो सभा को कंट्रोल करते हैं कि भाई आज आप बताइए, आप अपनी बात रखिए, आप अपनी बात रखिए। जब डिबेट्स होती हैं तो उनकी डिबेट्स को सुनते हैं, वो होते हैं सभापति। और आपको एक इंटरेस्टिंग बात और बताता हूं, यहाँ पर जो ये पेमेंट किया जाता है उपराष्ट्रपति को, वो इस पद के लिए, राज्यसभा के सभापति के लिए किया जाता है, क्योंकि उपराष्ट्रपति का ज्यादा मुख्य रोल नहीं है। उपराष्ट्रपति का मुख्य रोल तभी है कि जब राष्ट्रपति या तो छुट्टी पर हो या राष्ट्रपति की बीच में मृत्यु हो जाए या राष्ट्रपति क्या है अपने पद से इस्तीफा दे दे, तो उस छह महीने के दौर के बीच में चुनाव कराने होते हैं। तो उस छह महीने के लिए उपराष्ट्रपति राष्ट्रपति की भूमिका को निभाता है, नहीं तो वो जो बाकी सारे काम करेगा वो किसके करेगा, राज्यसभा के सभापति के करेगा। और ये था पूरा उपराष्ट्रपति का ब्यौरा, ठीक है। अब एक बात मुझे आप ये बताइएगा, आपने राष्ट्रपति वाला वीडियो देखा या नहीं देखा, तो ये बताइएगा कि राष्ट्रपति वाले में जमानत राशि कितनी जमा करानी पड़ रही है। यहां पर पंद्रह हजार कराई थी, वहां पर कितनी करानी पड़ रही है, ठीक है। और आपको आज का ये लेक्चर समझ में आया या नहीं आया ये भी बताइएगा। और ऐसे ही और भी इंटरेस्टिंग वीडियोस और भी डिटेल वाले वीडियोस आप लोगों तक जल्द से जल्द पहुंचेंगे। और ऐसी जानकारी मैं अब आप लोगों के लिए और लेकर के आने वाला हूं, जिसे जान करके आप सच में सोचेंगे यार हम सोचते तो बहुत समय से थे पर सच में पता नहीं था, ठीक है। तो अब भारत के राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति के चुनाव हो चुके हैं। Draupadi Murmu जी पच्चीस अगस्त पच्चीस जुलाई सॉरी पच्चीस जुलाई 2027 तक अब राष्ट्रपति रहेंगी और 11 अगस्त 2022 से लेकर के 11 अगस्त 2027 तक माननीय उपराष्ट्रपति श्री जगदीप धनखड़ जी रहेंगे। यह आपकी जनरल नॉलेज के लिए भी जरूरी था कि भारत का राष्ट्रपति कौन है, उपराष्ट्रपति कौन है, उनकी प्रक्रिया क्या है, उनका प्रोसेस क्या है। एक भारतीय होने के नाते ये हमें पता होना चाहिए कि जो देश के संवैधानिक सर्वोच्च पदों पर बैठे हैं वो किस प्रकार से वहां पहुंच रहे हैं। ओके, तो आप सभी को नए उपराष्ट्रपति, भारत को नए उपराष्ट्रपति मिलने की ढेर सारी शुभकामनाएं, बधाइयां। और इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करें। चाहे कंपटीशन की तैयारी कोई कर रहा हो, स्कूल में पढ़ रहा हो, सबको ये वीडियो जल्द से जल्द इस पर पहुंचाए और पढ़ते रहे, आगे बढ़ते रहे। मिलेंगे नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए thank you so much. जय हिंद, जय भारत।